अस्सलामु आलीकुम रह्मातुलाहिव बरकातो हूँ बिस्मिल्लाहिर वह्मार वहीम शुरू करता हूँ अल्लाहिक नाम से जो बड़ा महरवान और नहायत चाहिम करने वाला है बिसमेट फो समेस्ट अफाइन और युलिदीन जो मैट्री लेक्षर नमबर फोर है हमारे पास और टॉपिक है हमारे पास सिवास्थियूरम सिवास्थियूरम जो है यह आज हमने प्रूब करना है इससे पहले हम दो थियूरम पढ़ चुके हैं खेल सिरूम और मेने लास्थियूरम ठीक है तो आज हमारे पास सिवास्थियूरम है यह थोड़ा सा मिनी लास्थियूरम से related है मीनी लाज सीरम में यह जो मैंने सामने statement लिखी वी और इसमें जो proof लिखा हुआ है ए ए ए फ और ए फ बी यह जो ratio लिखी हुए है उनका multiple one के बराबर है तो मीनी लाज में भी हमने यही proof करना था लेकिन उसमें statement कुछ और थी कि वहां पे एक लाइना पूरी triangle के तीनों points को cut कर रही थी और फिर हमने triangle की तीनों के side की ratio को one के बराबर equal करना था है यहां पे ऐसा नहीं है ratio हमने triangle की तीनों side की ही बराबर one के करनी है लेकिन यहां पे कोई एक line cut नहीं कर रहे बलके आपके पास तीन ऐसे points हैं जो के तीनों साइड को कट कर रहे हैं ठीक है और वो ट्राइंगल के सेंटर में अपस में कनकरंट हैं मिल रहे हैं तो फिर हमने इस ट्रेशय को प्रूफ करना है So let's move the statement बढ़ते हैं Let ABC be a triangle ABC triangle है वो आपको सामने दिखाई दे रही है ठीक है तीन पॉइंट्स जो हैं वो on the line BC, CA, AB respectively ये तीन पॉइंट तीनों line को कट करते हैं D जो है वो BC को कट करता है P जो है वो AC को कट कर रहा है और B जो है वो AB line के ओपर क्या है मौझूद है ठीक है तो lines AD कौन सी lines मैं दोबरे इस lines को जो है आपको दिखा देता हूँ एक line AD ठीक है line BE और line CF और concurrent at a point जिसको हम क्या कहेंगे ओ कहेंगे ये जो दिर्म्यान में point दिया हुआ है इस point पर ये क्या करेंगी concurrent होंगी यानि एक point पर जो lines मिलती है जिनका point common होता है उसको हम concurrent point कहते हैं तो ये line AD ठीक है BE और CF line are concurrent at point O if and only if शर्त क्या है जो हमने proof करनी है जो हमारा to prove है कि अगर तीनों lines की जो ratio है वो बन के ब्रापर हो तीनों side की ratio तीनों line की तीनों side की triangle की तीनों side की ratio कैसे ये जी पहली side की ratio मैं ले रहा हूँ AF over FB ठीक है BD over DC ठीक है इसी तरीके से CE over EA ये तीनों lines की ratio का हम product लें तो वो किसके ब्रापर आना चाहिए 1 के ब्रापर आना चाहिए वो कहता है कि अगर हम इस side पे जो ratio दीवी हैं इनको उलट कर दें सारी ratios को एक को नहीं बलके सारी को यानि AF over FB को FB over AF कर दें BD over DC DC over BD कर दें और CE over EA को हम EA over CE कर दें तो इधर से one जो है उस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा वो सेम तो सेम रहेगा क्योंकि जो बन cover ऐसी प्रोकल क्या होता है वन होता है तो मेरे खाल में statement आपको समझ आगी होगी कि हमने करना यह है कि एक triangle ABC है और उसके ओपर हर side पे तीन points हैं D E F और वो triangle के center पे वो point पे मिल रहे हैं अगर वो current हैं तो यह वाली जो statement दी वे इसको हमने क्या करना है प्रूफ करना है सो प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं मैं यहां पर दो triangle लेता हूं तो वो दो triangle कौन सी है एक ले लें आप B O D और दूसरी है C O D वो किता है B O D और C O D जो है वो एक ही base पे मौजूद है यह देखें BC line जो अगर यह दोनों एक ही base पे मौजूद हैं और दोनों की height वो कहता है क्या है बराबर है अगर दोनों की height बराबर है तो दोनों का जो ratio होगा वो आपस में दोनों की जो ratio होगी वो किसके बराबर होगी B D over D C दोबारा सुनें कि आपके पास मैं दोने मैंने दो triangle नीचे से BC line से एक triangle है जी B O D और दूसरी triangle है हमारे पास D O C या C O D ये दोनों triangle का जो ratio होगा वो इन से जो connected base है वो उसकी ratio के क्या होगा equal होगा और इन से connected जो base है वो एक ही line है इस triangle का भी base यही नीचे वाली line है और इस triangle का base भी यही नीचे वाली line है अगर इन से connected base एक ही है तो वो उसकी ratio के क्या होगा equal होगा यानि B D over C D तो नीचे वही वज़ा लिखी हुए because both triangles have same height and same basis okay now consequently नतीजातन इन दोनों triangle से जुड़ी जो भी triangle होगी उपर की तरफ जितनी triangle बढ़ा दें उसकी भी ratio B D over DC के बराबर होगी कैसे ये triangle ये थी अगर मैं इसको बढ़ा दूँ तो ये triangle बन जाएगी B A B D A और इदर से ये triangle बन जाएगी C D A ठीक है total triangle तो फिर वो कहता है ये दोनों triangle भी नीचे वाले एक ही base से जुड़ी वी हैं तो नतीजातन ये भी B D over CD के क्या होगी equal होगी तो point आपको समझा गया होगा अब थोड़ा सा एक और point की तरफ बढ़ते हैं कि अगर मैं इस total triangle में से triangle B D A में से triangle B D O माइनस कर दो triangle B D A में से total में से या half triangle क्या कर दें माइनस कर दें इसी तरीके से दूसरी तरफ भी ये total triangle CD A में से triangle CD O माइनस कर दें तो हमारे पास ये भी किस के बराबर आएगा B D over DC के बराबर आएगा तो आपके पास यहां पर गोर से देखें कि इस total triangle B D A में से B D O निकाल दें तो हमारे पास हिस्सा जो बचता है वो कौन सा बचता है? ये वाला बचता है ठीक है? जो हमारे पास बचेगा हिस्सा वो कौन सा बचेगा? ये वाला और इदर से कौन सा बचेगा ये वाला क्योंकि नीचे से ब्ल्यू कलर वाली जो ट्राइंगल हैं वो मैंने क्या कर दी हैं माइनिस कर दी हैं तो उपर जो येलो कलर वाली ट्राइंगल हैं वो हमारे पास क्या हो जाएंगी बच जाएंगी अगर हम पूरी ट्राइंगल में से नीचे blue color वाले triangle क्या कर दें माइनिस कर दें तो उपर वाले जो yellow color की triangle हैं वो कौन सी हैं वो बनती हैं जो इधर से B O A ठीक है इसी तरी के से C O A ये तीन triangle हमारे पास बनती है सोरी दो triangle तो इन दो triangle का जो वो कहता है ratio है वो भी किस के बराबर होगा BD over DC के बराबर होगा तो हम नतीज़तन इस जगां पर पहुंचे जो हमने निकालना था यानि कि जो हमें चाहिए था equation number one इसको निकालने के लिए हमने इतना सारा काम किया है तो एक बार फिर क्यूंकि आगे जो है मैं similarly कहके इसको वियान कर दूँगा लेकिन एक बार फिर से समझ लें कि आपके पास यहां पर सबसे पहले हमने नीचे वाली blue कलर की दोनों ट्राइंगल का रिशो लिया तो वो भी BD over DC के बराबर आया पिर हमने whole triangle BDA over CDA का रिशो लिया वो भी BD over DC के बराबर आया फिर हमने पूरी triangle में से जो नीचे वाली triangle का ratio लिया था, उसको minus कर दिया, तो वो भी BD over DC के बराबर आया, तो हम पूरी triangle को नीचे वाली blue color की triangle निकाल दें, तो उपर yellow color की triangle बचती है, जो के हमारे पस BOA है, और इधर से भी वही बचती है, COA, तो इनका ratio भी किसके बराबर बीडी ओवर डीसी के बराबर आता है तो consequently आप के पास यहां पे हुआ क्या कि सामने वाली दो ट्राइंगल का रेशो जो है वो किसके बराबर आ गया बीडी ओवर डीसी ठीक है अगर गोर से देखें तो दो ट्राइंगल जो सामने दी दी है एक B-A line के, A-B line के साथ वाली और एक A-C line के साथ वाली तो जो इन lines के साथ वाली triangles हैं, इनका ratio किसके बराबर होता है B-D over D-C सामने वाली line के अब इसी तरीके से अगर हम इसको apply करें यहां पे दो triangle और पे वो दो triangle मैं कौन सी लेता हूँ? वो दो triangle एक मैं ले लेता हूँ जी ये वाली और एक मैं ले लेता हूँ ये वाली तो देखें ये दो triangle वैसे same to same इन के सामने वाली line जो है इन दो line के सामने वाली line कौन सी है A, E, C, E यानि A, C, ये वाली line तो इन का जो ratio होगा वो किसके बराबर होगा C E over E A similarly वैसे का वैसा जैसे वहाँ पे हमने पहले नीचे वाली दो ट्राइंगली फिर होल ली फिर होल में से नीचे वाली माइनस कर दी तो फिर हमारे पास जो बचे अब अगर मैं नीचे वाली ट्राइंगल ये दो लेता ठीक है ये वाली लेता फिर होल लेता फिर उस में से उपर नीचे वाली माइनस कर देता तो हमारे पास बचती क्या ये वाली B O A और ये वाली ठीक है B O A और B O C बचती ठीक है तो B O C ओवर B O A ये किसके बराबर आएगा इसके सामने वाली लाइन के रेशो के हैं, इन्हें दोनों ट्राइंगल के सामने वाली लाइन, तो दोनों ट्राइंगल के सामने वाली लाइन हमारे पास है, C, E, A, C, E, A, ठीक है, तो ये हमारे पास इसकी रेशो आगे, next move करते हैं, दो ट्राइंगल हम और लेंगे, वो दो मैं लेलेता हूँ जी एक लेलेता हूँ जी C O A इदर से और एक ट्राइल लेंगल लेता है B O C इन दो ट्राइंगल के सामने वाली लाइन जी कौन सी है A B है तो इन का रेशो किसके बराबर होगा A F over F B यानि C O A C O A जीक है यहां से C O A कौन सी ट्राइंगल है C O A ये येलो कलर वाली, ठीक है, इसी तरीके से जो आपके पास BOC है, वो दूसरी ट्राइंगल है, तो इन दोनों के सामने वाली लाइन करेशो है, AF over F B, इसके बराबा है, तो हमारे पास ये तीन equation आगी है इन triangle में से, दो दो triangle ली हमने इसी triangle में से, और उन triangle करेशो निकाला तो तीन equation आगी अब तीनों equation को हम आपस में क्या करा देंगे multiply करा देंगे तो सबसे पहले मैं ये ले ले लेता हूँ A F over F B तो इसके सामने वाली कौन सी है C O A over B O C ठीक है जी इसी तरीके से दूसरी हम ले ले लेते हैं वो वाली जो हमा लास्ट पेज पे लेके आए थे B D over D C बराबर B D A sorry ये नहीं ये नहीं ये नहीं equation नमर वान में B D over D C जो के बराबर है B O A over C O A तो ये दूसरे नमर पे हमने ले ली B D over D C B O A over C O A ठीक है इसी तरीके से हम फिर तीसरी ले लेंगे C E over E A ठीक है और B D B O C over B O A तो ये आपके पास C E over E A आ गया और इधर से आपके पास आ गया B O C और B O A because आपके पास right hand side तमाम right hand side से multiply होंगी और left hand side तमाम left hand side से multiply होंगी अब इसमें जो order है उस जो हैना matter नहीं करता आप बेशक कोई सी भी equation को पहली equation को पहले लिख लें दूसरी equation को क्योंकि multiply हो रहा है order जो है ना matter नहीं करता लेकिन ratio मैस्टर करती है ratio आप उपर निशे नहीं करेंगे तो इसको fb over aaf नहीं करेंगे ठीक है, so let's move the solution solution में देखें अगर हम इस side पे गोर करें आप इस side पे गोर करें तो आपके पास होता क्या है, ये नीचे c o a दिया हुआ है तो इधर भी c o a दिया हुआ है ये cancel हो गया, इती तरीके से b o c है इधर और इधर भी b o c है ये भी आपस में cancel हो गया इधर b o a है और इधर भी क्या है b o a तो इधर से तमाम ट्राइंगल जापस में क्या होगी कैंसल होगी तो हमारे पास जो रिजल्ट बचेगा वो ये बचेगा कि AF over FP.BD over DC.CE over EA equal to आ जाएगा बनके test prove the solution जो कि हमने क्या करना था proof करना था So, thanks a lot Allah ताला हम सब को कम्याब कर रहा का सच के रस्ते के जम्याब की तफिक दे Leave your comment, Allah हाफिस